नमस्कार, परफेक्ट टाइमलाइन के साथ जुड़ चुके हैं आप और मैं हूं आपके साथ अंजलि खजूरिया। आप सबके क्या सुझाव हैं हॉलीडेज को लेकर? बच्चों की हॉलीडेज एक्सटेंड होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? आप लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल जिस तरह से ठंड पड़ रही है Jammu के अंदर, उसको देखकर तो ऐसा लगता है कि बच्चों के स्कूल जो वो तो खुलने ही नहीं चाहिए, लेकिन छुट्टियां एक्सटेंड भी कितनी की जाएं, क्योंकि बच्चों का सिलेबस काफ़ी ज़्यादा पेंडिंग रह जाता है, ऑनलाइन बच्चों से पढ़ा नहीं जाता, ऑनलाइन डाउट्स नहीं क्लियर होते बच्चों के, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते हैं ऑनलाइन क्लासेस में, जिसकी वजह से बच्चों का सिलेबस कवर नहीं हो पाएगा। बच्चों के एग्ज़ाम आने वाले हैं, मार्च महीने तक सब बच्चों के एग्ज़ाम जो वो स्टार्ट हो जाते हैं। वहीं पर बात की जाए टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों की, तो उनके फरवरी एंडिंग में जो वो एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। इस बच-, इस बीच बच्चों के डाउट्स भी हैं, लेकिन अगर छुट्टियां और भी ज़्यादा एक्सटेंड हो जाती है तो बच्चों को एक चीज़ का तो नुकसान बहुत ज़्यादा होने वाला है कि बच्चों के डाउट्स क्लियर नहीं होंगे और बच्चों को जो चीज़ आती भी है वो भी भूल जाते हैं वो छुट्टियों में। बच्चे पढ़ते ही हैं, कहाँ ठंड में किसी का भी पढ़ने का मन नहीं करता, रजाइयों में से हाथ निकालने का मन नहीं करता किसी का भी। तो आप बचाए, बताइए कि छोटे-छोटे बच्चे हैं जो, वो कहाँ पढ़ते हैं? छुट्टियां में तो वो इंजॉय इंजॉय करते हैं, पढ़ते वो हैं नहीं। ये सभी पेरेंट्स को पता है और वो भी चाहते हैं कि कहीं ना कहीं बच्चों के स्कूल खुल जाए अब, क्योंकि बच्चों का सिलेबस भी लेट हो रहा है, पेंडिंग पड़ा हुआ है। लेकिन ठंड भी बहुत ज़्यादा है। कुछ लोग तो ये भी डिमांड कर रहे हैं कि छुट्टियां जो है वो एक्सटेंड भी होनी चाहिए बच्चों की। लेकिन आप खुद सोचिए, अगर छुट्टियां एक्सटेंड हो जाती है तो बच्चों का सिलेबस पीछे रह जाएगा, फिर आप बोलोगे बच्चों का रिजल्ट अच्छा नहीं आया, वो कैसे अच्छा आएगा। लेकिन ठंड तो बहुत ज़्यादा है Jammu के अंदर, बहुत ज़्यादा। सुबह शाम दोपहर रात को पूरा Jammu कोहरे के जो वो बादल में जो वो छाया होता है, गोरा, बहुत ही ज़्यादा कोहरा जो वो पड़ा हुआ है, गहरा कोहरा जो वो इस समय Jammu को जो वो देखने को मिल रहा है। पूरा कोहरा Jammu को डका कर जो वो बैठा हुआ है। और उसी बीच बात की जाए श्रीनगर की, तो श्रीनगर के मुकाबले इस बार Jammu में काफ़ी ज़्यादा ठंड जो वो देखने को मिल रही है। इवन जो लोग Jammu में आए हैं कश्मीर से, वो भी बोल उठे हैं कि श्रीनगर में इतनी ठंड नहीं है जितनी Jammu में इस टाइम पड़ रही है। बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है। रजाइयाँ छोड़ने का मन नहीं करता, कंबल छोड़ने का मन नहीं करता, बाहर निकलने का मन नहीं करता, ड्राइविंग करने का मन नहीं करता। स्कूल और कॉलेज तो दूर की बात है। कॉलेज के बच्चे अभी रेगुलर स्कूल जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, बस देरी है पंद्रह तारीख की, जिस बीच बच्चों के भी स्कूल जो खुल जाएंगे, उसके बाद बच्चों की पढ़ाई भी कंटिन्यू हो जाएगी। इतनी ठंड में पढ़ने का मन तो किसी का भी नहीं करता, लेकिन क्या करें, पढ़ना भी ज़रूरी है। ज़्यादा छुट्टियां हो जाएगी तो बच्चे पढ़ेंगे भी नहीं।
तो ये पेरेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है। आप जनता क्या चाहते हैं, छुट्टियां होनी चाहिए एक्सटेंड या नहीं होनी चाहिए बच्चों की? आप जनता अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर साझा कीजिएगा। फिलहाल इस इंफॉर्मेशन को जितना हो सके उतना शेयर करें और हमें भी पता चले ज़्यादा जो संभावना है वो कैसी है। छुट्टियों को लेकर ज़्यादा संभावना बताई जा रही है जहाँ फिर लोग इसके फेवर में नहीं है। जो लोग चाहते हैं छुट्टियां हो और कुछ लोग चाहते भी होंगे नहीं हो। आप कौन में से हो, आप कौन से में से हो? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर साझा कीजिएगा। फिलहाल इस इंफॉर्मेशन को जो वो शेयर करें और आगे की इंफॉर्मेशन के लिए बने रहिए परफेक्ट टाइमलाइन के साथ। धन्यवाद।